जारकन में जहां प्रतम चरण के 13 विधानसभा सीटों पर मद्दान को लेकर चुनाव आयोग और प्रशासन पूरी तरह से तैयार है, वहीं दूसरी और पाच्वे चरण के लिए नामांकन शुरू हो चुका है। इसी क्रम में गटबंदन के मुख्य मंत्री पद के उमीदवार हेमन सोरेन में राज्र के उपराजधानी दुमका से नामांकन पत्र दाखिल कर दिया। नामांकन के समय उनके साथ विधायक नलीन सोरेन, भाई वसन सोरेन, जामूमो के महासचीव विजय सिंग मौजूद आपको बता दे कि हेमन सोरेन दो विधानसवा सीटों से चुनाव लड़ रहे हैं। 2014 की विधानसवा चुनाव में दुमका सीट से हेमन सोरेन को हार का मूँ देखना पड़ा था। बरहेट से वो 2 दिसमर को नामांकन दाखिल करेंगे। जामूमो के कारेकारी अध्यक्ष वर्ष 2014 का चुनाव साहिब गंजिला के परहेट विधानसवा सीट से ही जीता था। सवरंग समाचार के लिए दुमका से तरुन कुमार की रिपोर्ट।